नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ultra study एजुकेशन प्लेटफॉर्म पे। आज हम बात कर रहे हैं static GK thousand plus powerful marathon class, जहां पे हम थाउजेंड प्लस एमसीक्यू करेंगे जो लूसेंट बेस्ड हैं, और यह क्लास आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, जैसे NTPC CBT 2, group d और अदर कोई भी competitive exam है जिसमें static gk पूछी जाती है, उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो आप क्लास को पूरा देखिए। यहाँ पर हम क्वेश्चन को टाइमर के साथ सॉल्व करने वाले हैं और साथ में उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट भी डिस्कस करेंगे जो भी, भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले आपको बता देना चाहता हूं मैं, यहाँ पर हम निम्न topic को कवर करने वाले हैं, जैसे लोक कला शैली हो गया, शास्त्रीय नृत्य और प्रमुख नृत्य हो गया, प्रमुख समाधि स्थल हो गया, प्रमुख मकबरे, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, लोक नृत्य, चित्रकला शैली, पूजा स्थल, महत्वपूर्ण मंदिर, विश्व और भारत के प्रमुख स्मारक, प्रमुख मेले, प्रमुख त्योहार और प्रमुख शहर और उनके उपनाम, महत्वपूर्ण पार्क, लोक कला शैली, समाज और उनके संस्थापक और प्रमुख युद्ध। तो आप क्लास पूरा देखिए, अगर फिर भी कोई आपको डाउट हो तो कमेंट में कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, माइकेल एंजेलो नामक वायरस विश्व में चिंता का कारण कब बना हुआ था? ऑप्शन है उन्नीस सौ तिरानबे में, उन्नीस सौ छियानबे में, उन्नीस सौ अट्ठानबे में और उन्नीस सौ पिचानबे में। अगर माइकल एंजल एंजेलो नामक वायरस की बात करें, ये उन्नीस सौ तिरानबे में विश्व में चिंता का कारण बना हुआ था। और माइकल एंजेलो कौन थे? यह एक चित्रकार थे। तो इनके तीन सौ सत्रहवें जन्मदिन के दिन एक आर्टिफिशियल वायरस को लॉन्च करने का प्रोग्राम था, तो इसलिए इसका नाम माइकल एंजेलो नामक वायरस पड़ गया। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, की तरफ। अगला क्वेश्चन है, गिरनार पहाड़ियां कहाँ स्थित हैं? ऑप्शन है, ऑप्शन ए है गुजरात में, ऑप्शन बी है उड़ीसा, ऑप्शन सी गोवा और ऑप्शन डी असम। तो अगर गिरनार पहाड़ी की बात करें तो गुजरात राज्य के जूनागढ़ जिले में स्थित है गिरनार पहाड़ियां। तो आंसर हो जाएगा option number A is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस शहर में स्थित है? ऑप्शन ए है ग्वालियर में, ऑप्शन बी है रायपुर में, ऑप्शन सी है बड़ौदा में, ऑप्शन डी है नागपुर में। तो स्वामी विवेकानंद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की बात करें तो यह छत्तीसगढ़ के रायपुर में स्थित हवाई अड्डा है। और अगर स्वामी विवेकानंद की बात करें तो इनके बचपन का नाम था नरेंद्र नाथ दत्त और इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ दो में, बारह जनवरी उन्नीस सौ दो में। इसलिए बारह जनवरी को नेशनल यूथ डे मनाया जाता है। अगर इंटरनेशनल यूथ डे की बात करें तो इंटरनेशनल यूथ डे बारह अगस्त को मनाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कालीबंगा इनमें से किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है गुजरात में, option B Haryana, option C Rajasthan, option D Punjab.
तो अगर कालीबंगा की बात करें, ये सिंधु घाटी सभ्यता का एक शहर था जिसमें जो सरस्वती नदी के किनारे बसा हुआ था। तो वर्तमान समय में ये कहाँ है? राजस्थान में स्थित है। और अगर हम कालीबंगा शब्द की बात करें तो ये सिंधु भाषा से लिया गया शब्द है, जिसमें काली का अर्थ है काला रंग और बंगा का अर्थ है चूड़ियां। तो इसके पूरे कालीबंगा का मतलब है काले कलर की, काले रंग की चूड़ियां। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, शक कैलेंडर का पहला महीना होता है। ऑप्शन ए है चैत्र, ऑप्शन बी है भाद्रपक्ष, ऑप्शन सी है माघ, ऑप्शन डी है बैसाख। शक कैलेंडर की बात करते तो शक कैलेंडर चैत्र से शुरू होता है और फागुन में खत्म होता है। और शक कैलेंडर की शुरुआत अठहत्तर सौ अठहत्तर ईस्वी में कुषाण वंश के शासक कनिष्क द्वारा करी गई थी। और शक कैलेंडर में कुल बारह महीने होते हैं जो चैत से शुरू होते हुए फागुन में खत्म होते हैं। तो बारह महीने इस प्रकार हैं। पहला हो गया चैत, फिर हो गया बैसाख, फिर जेठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रो, अश्विनी, कार्तिकेय, अग्रहण, पूस, माघ और फागुन। तो स्टार्टिंग के तीन हो गए चैत, वैशाख, जेठ और लास्ट के तीन हो गए पूस, माघ, फागुन। तो आप इन छह नाम को जरूर याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, एरोला के गुफा मंदिर संबंधित हैं। ऑप्शन ए है हिंदू धर्म से, ऑप्शन बी है बौद्ध धर्म से, ऑप्शन सी है जैन धर्म से और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो एरोला की गुफा की बात करें, यह चौंतीस गुफाएं हैं जो हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म और जैन धर्म से संबंधित संबंधित हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और औरंगा कहाँ, औरंगा की गुफाएं कहाँ स्थित है? औरंगाबाद जिला महाराष्ट्र में स्थित है, जिनको राष्ट्रकूटा वंश के शासकों द्वारा बनाया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है, लोसांग एक उत्सव है जो मनाया जाता है। ऑप्शन है सिक्किम में, ऑप्शन बी है अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन सी है केरला में, ऑप्शन डी है नागालैंड में। तो अगर हम लोसांग उत्सव की बात करें तो सिक्किम में मनाया जाता है। जो सिक्किम में भोटिया जनजाति है उनका यह नववर्ष के रूप में मनाया जाता है, जो प्रत्येक माह दिसंबर में मनाया जाता है, प्रत्येक वर्ष दिसंबर के महीने में मनाया जाता है, जो तिब्बत के नववर्ष लोसार से लिया गया एक उत्सव है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज के संस्थापक हैं। ऑप्शन नंबर ए है राजा राममोहन राय, ऑप्शन बी है दयानंद स्वामी दयानंद सरस्वती, ऑप्शन सी है रामकृष्ण परमहंस, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
अगर हम ब्रह्म समाज की बात करें तो इसको शुरू करा था स्वामी दयानंद सरस्वती ने। इन्होंने 1814 ईस्वी में आत्मनी समाज की स्थापना करी थी, जिसका नाम चौदह सौ अट्ठाईस, अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में बदल के ब्रह्मो समाज रख दिया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पतंजलि का संबंध किससे है? ऑप्शन ए है बेसिक बेसिक दर्शन से, ऑप्शन बी है न्याय दर्शन से, ऑप्शन सी है सांख्य दर्शन से, ऑप्शन डी है योग दर्शन से। अगर हम पतंजलि की बात करें, इनका संबंध है योग दर्शन से। यह एक मुनि थे और अभी पतंजलि वेल नोन ब्रांड है जो किसके, बाबा रामदेव जी की एक ब्रांड है। तो बाबा रामदेव जी योग से संबंधित है, तो आप इस तरह से इसे याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सालारजंग संग्रहालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है मुंबई में, ऑप्शन बी है हैदराबाद में, ऑप्शन सी है जयपुर में और ऑप्शन डी है लखनऊ में। अगर सालारजंग संग्रहालय की बात करें, यह स्थित है तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में स्थित एक कला संग्रहालय है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? ऑप्शन ए है उड़ीसा में, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश में, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र में और ऑप्शन डी है केरला में। तो अजंता की गुफाओं की बात करें, यह महाराष्ट्र मध्य सॉरी यह महाराष्ट्र में स्थित है और यह उनतीस ट्वेंटी नाइन चट्टानों को काटकर बनाया हुआ एक बौद्ध स्मारक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली में स्थित शांतिवन समाधि है। ऑप्शन ए है इंदिरा गांधी की, ऑप्शन बी है जवाहरलाल नेहरू की, ऑप्शन सी है लाल बहादुर शास्त्री की, ऑप्शन डी है राजीव गांधी की। अगर शांतिवन की बात करें तो शांतिवन है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की समाधि स्थल है। अगर इंदिरा गांधी की समाधि स्थल की बात करें तो शक्ति स्थल है और लाल बहादुर जी की समाधि स्थल की बात करें तो बहादुर विजय घाट है और राजीव गांधी की वीरभूमि है वीर भूमि है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक अंग था। ऑप्शन ए जुरेसिक लैंड का, गोंडवाना लैंड का, आर्यावर्त लैंड का और अंगारा लैंड का। अगर हम भारतीय उपमहाद्वीप की बात करें तो भारतीय उपमहाद्वीप था गोंडवाना लैंड का भाग और नीचे वाला ये गोंडवाना लैंड है और ऊपर वाला कौन सा है, लोरेशियाई लैंड, और बीच में हो गया तैथिक सी, ठीक है। और ये वाला लैंड आके फिर यहाँ पे मिल गया और बन गया यहाँ पे हमारा भारत बन गया और ये तैथिक सी के ऊपर क्या बन गया, हिमाल हिमालय। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, रंगोली भारत के किस क्षेत्र का प्रमुख लोक कला शैली है? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र की, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है राज, राजस्थान, ऑप्शन डी है तमिलनाडु।
अगर रंगोली की बात करें तो रंगोली किसका लोक पर्व है? महाराष्ट्र का लोक कला शैली। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, खालसा पंथ की स्थापना किसने की? तो यहाँ पे खालसा पंथ हो जाएगा। ऑप्शन ए है गुरु नानक देव ने, ऑप्शन बी है गुरु रामदास ने, ऑप्शन सी है गुरु गोविंद सिंह ने, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो खालसा पंथ की बात करें तो 13 अप्रैल सोलह सौ निन्यानबे के दिन, निन्यानबे को बैसाखी के दिन गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना करी गई थी। और गुरु गोविंद जी कौन से नंबर के गुरु थे? लास्ट गुरु गुरु गोविंद सिंह जी दसवें नंबर के गुरु थे, जिन्होंने गुरु पद को हटा के एक ग्रंथ लिखा था जिसको खालसा पंथ कहा गया, जिसको गुरु के स्थान पर बैठाया गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सिख गुरु अर्जुन देव किसके शासनकाल में थे? ऑप्शन ए है जहांगीर, ऑप्शन बी है, ऑप्शन ए है शाहजहां, ऑप्शन बी है जहांगीर, ऑप्शन सी है हुमायूं, ऑप्शन डी है अकबर। तो अगर गुरु अर्जुन देव की बात करें तो वो जहांगीर के समय के गुरु थे। अगर इनकी मृत्यु जहांगीर द्वारा कराई गई थी। और अगर पूछा जाए कि किस गुरु ने चंदा इकट्ठा करने की प्रथा चलाई थी तो किसने चलाई थी? गुरु अर्जुन देव ने। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सिखों के किस गुरु का जन्म पटना साहिब में हुआ था? ऑप्शन ए है गुरु नानक देव, ऑप्शन बी है गुरु गोविंद सिंह, ऑप्शन सी है गुरु आगे रामदास मान लीजिए, ऑप्शन डी है गुरु अर्जुन देव। तो सिख के वह गुरु जिनका जन्म पटना में हुआ था ये थे गुरु अर्जुन देव, जो सिखों के दसवें गुरु थे। और सिखों के इन गुरुओं से रिलेटिव भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनके सीक्वेंस से रिलेटिव, ठीक है। तो सबसे पहले सिख धर्म के संस्थापक थे गुरु अर्जुन, गुरु नानक देव जी, उसके बाद हो गए गुरु अंगद देव, गुरु अमरदास, गुरु रामदास, गुरु अर्जुन देव, गुरु हरिगोविंद सिंह, और सातवें नंबर में गुरु हरराय, और आठवें में हरिकिशन, नौवें नौवें में तेग बहादुर और दसवें में गुरु गोविंद सिंह। तो आप या तो शुरू के तीन और लास्ट के तीन तो जरूर ही याद, जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के अलवार थे। ऑप्शन ए है संत, ऑप्शन बी है योद्धा, ऑप्शन सी है व्यापारी, ऑप्शन डी है मूर्तियों के शिल्पकार। तो अलवार की बात करें तो यह तमिली, तमिल के कवि और संत थे। कौन थे? संत। Answer option number A is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन संत महाराष्ट्र से थे? ऑप्शन ए है मैत्रेयी, ऑप्शन बी है तुकाराम, ऑप्शन सी है त्यागराज, ऑप्शन डी है व्यास।
तो इनमें से अगर महाराष्ट्र के संत की बात करें तो option number B is correct answer, Tukaram ji Maharashtra के संत थे और ये भक्ति आंदोलन के प्रमुख स्तंभ माने जाते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ज्ञान प्राप्ति के पूर्व महावीर का क्या नाम था? ऑप्शन ए है वर्धमान, ऑप्शन बी है अंशुमान, ऑप्शन डी है सुधाकर, ऑप्शन डी है सोमव्रत। तो महावीर का नाम की बात करें तो महावीर का नाम पहले था वर्धमान और इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म कुंडीग्राम वैशाली में हुआ था और मोक्षी नालंदा बिहार में इनको मोक्ष प्राप्त हुई थी। ये जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे। इनके पिता का नाम था राजा सिद्धार्थ और माता का नाम था त्रिशला देवी। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? ऑप्शन ए है शाक्या, ऑप्शन बी है क्षत्रिय, ऑप्शन सी है कुरु, ऑप्शन डी है मौर्य। अगर गौतम बुद्ध की बात करें, यह थे शाक्य वंश से और गौतम वंश के बचपन का नाम था सिद्धार्थ और इनका जन्म हुआ था लुम्बिनी नेपाल में और मोक्ष की प्राप्ति हुई थी कुशीनगर उत्तर प्रदेश में। गौतम बुद्ध के पिता का नाम की बात करें तो शुद्धोधन था और माता के नाम था माया देवी। अगला क्वेश्चन है, महावीर का जन्म किस राजघराने में हुआ था? ऑप्शन ए है क्षत्रिय, ऑप्शन बी है शाक्य, ऑप्शन सी है लिच्छवी और ऑप्शन डी है सातवाहन। तो महावीर के अगर बचपन के नाम की बात करें तो वर्धमान है और इनका जन्म हुआ था क्षत्रिय राजघराने में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है वाराणसी में, ऑप्शन बी है हैदराबाद में, ऑप्शन सी है मथुरा में, ऑप्शन डी है दिल्ली में। तो अगर संत कबीर के जन्म की बात करें, इनका जन्म हुआ था वाराणसी उत्तर प्रदेश में और इनकी मृत्यु की बात करें तो मृत्यु हुई थी मगहर उत्तर प्रदेश में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत के पुनर्जागरण के जनक कहा जाता है? ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है राजा राम मोहन राय, ऑप्शन सी है स्वामी विवेकानंद, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो अगर भारत में पुनर्जागरण के पिता की बात करें वो कहा जाता है राजा राम मोहन राय को। इन्होंने उस 19वीं शताब्दी में सामाजिक और धार्मिक कुरीतियों को दूर करने के लिए पुनर्जागरण की शुरुआत करी थी भारत में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक थे। ऑप्शन ए है नामदेव, ऑप्शन बी है चैतन्य, ऑप्शन सी है रामानंद, ऑप्शन डी है रामानुज।
अगर बंगाल में भक्ति आंदोलन की बात करें तो चैतन्य जी ने इनके प्रवर्तक थे। और अगर बंगाल विभाजन की बात करें तो बंगाल विभाजन 16 जुलाई 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा कराया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, त्याग त्यागराज कौन थे? ऑप्शन ए है वैज्ञानिक थे, ऑप्शन बी है नर्तक, ऑप्शन सी संगीतज्ञ, ऑप्शन डी राजनीतिज्ञ। तो त्यागराज की बात करें तो एक कर्नाटक के संगीतज्ञ थे। कौन? त्यागराज। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ था? अगर ऑप्शन की बात करें, ऑप्शन ए है 1450 में, ऑप्शन बी है चौदह में, ऑप्शन डी है चौदह में और ऑप्शन सॉरी ऑप्शन सी है चौदह में, ऑप्शन डी है चौदह में। अगर गुरु नानक देव के के जन्मदिन की बात करें तो उनका जन्म हुआ था अप्रैल चौदह में और गुरु इनका जन्म हुआ था तलवंडी ग्राम में, जो वर्तमान के समय न, ननका साहिब पाकिस्तान में स्थित है। और मृत्यु की बात करें तो इनकी मृत्यु हुई थी करतारपुर में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अल्पना भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? ऑप्शन ए है चंडीगढ़, ऑप्शन बी है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन सी है पंजाब, ऑप्शन डी है केरला। अगर अल्पना लोक कला शैली की बात करें, यह है पश्चिम बंगाल की शैली। अब लोक लोक कला शैली क्या होती है? लो, लोक कला शैली क्या होती है? हमारे भारत में अनेक जनजातियां होती है तो उनकी पीढ़ी दर पीढ़ी कुछ परंपराएं चली आती हैं, तो उन्हीं परंपराओं को हम कहते हैं लोक कला शैली। जैसे पश्चिम बंगाल की है अल्पना और एक मधुबनी है जो बिहार की है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, रंगोली भारत के किस प्रमुख किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है राजस्थान, ऑप्शन डी है तमिलनाडु। तो लोक कला शैली रंगोली की बात करें तो ये है महाराष्ट्र की। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय शिवाजी किस शैली की नृत्य के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए है भरतनाट्यम के लिए, option B Kathakali, option C Mohiniyattam, option D Odissi. अगर भारतीय शिवाजी की बात करें, यह है मोहिनीअट्टम की एक नृत्यिका। और मोहिनीअट्टम क्या है? एक शास्त्रीय नृत्य है। तो अगर भारत में शास्त्रीय नृत्य कितने? आठ, जो निम्न है। और इससे एग्जाम में क्या पूछा जाता है? शास्त्रीय नृत्य और उससे संबंधित राज्य। तो अगर तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है भरतनाट्यम, उत्तर प्रदेश का है कथक, और केरला की बात करें तो केरला का है कथकली। तो इसमें ध्यान रखिए, कथक है उत्तर प्रदेश का और कथकली है केरला की, कुचिपुड़ी है आंध्र प्रदेश की, उड़ीसा की है ओडिसी है उड़ीसा की, मणिपुरी है मणिपुर की, और एक रह गया इसमें क्या? केरला। मोहिनीअट्टम किसका शास्त्रीय नृत्य है? केरला का। तो हो गए आठ शास्त्रीय नृत्य।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, बिरजू महाराज किस क्षेत्र के सुविख्यात कलाकार हैं? ऑप्शन ए है भरतनाट्यम के, ऑप्शन बी है कथक नृत्य के, ऑप्शन डी है ओडिसी नृत्य के, ऑप्शन डी है कथक नृत्य। तो अगर बिरजू महाराज की बात करें तो बिरजू महाराज है कथक नृत्य के, और कथक कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? उत्तर भारत का, मतलब उत्तर भारत, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, ठीक है। और कथक के अन्य कलाकार की बात करें तो बिरजू महाराज हो गए, सितारा देवी हुई और दमयंती जोशी जी इसके मुख्य कलाकार हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? ऑप्शन है Kathak, option B Bharatanatyam, option C Odissi, option D Kathakali. अगर यामिनी कृष्णमूर्ति जी की बात करें तो इनका संबंध है भरतनाट्यम से। भरतनाट्यम कौन से राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? भरतनाट्यम है तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य। और भरत भरतनाट्यम के अन्य कलाकार की बात करें तो हैं सोनाली मानसिंह और एक होगी यामिनी यामिनी कृष्णमूर्ति। तो दो याद रखिए, सोनाली मानसिंह और यामिनी कृष्णमूर्ति। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईसा मसीह का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है बेथ बेबीलोन में, ऑप्शन बी एल्ब्रे में, ऑप्शन सी बेथलेहम में, ऑप्शन बी बेरूत में। ईसा मसीह जिनको जीसस क्राइस्ट भी कहते हैं, इनका जन्म हुआ था बेथलेहम, फिलिस्तीन में है जो जगह, और इनके दिए गए उपदेशों को बाइबल नाम से जाना जाता है और ये एक ईसाई धर्म प्रवर्तक थे। और ईसा मसीह का जन्मदिन 25 दिसंबर को क्रिसमस डे के रूप में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, आदि शंकराचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है कलांडी में, ऑप्शन बी है कांचीपुरम में, ऑप्शन सी है मथुरा में, ऑप्शन डी है काशी में। अगर आदि शंकराचार्य की बात करें तो इनका जन्म हुआ था कलांडी केरला में, और इनकी मृत्यु की बात करें तो इनकी मृत्यु हुई थी केदारनाथ उत्तराखंड में। और आदि शंकराचार्य अद्वैत वेदांत के प्रचारक थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा था राम और रहीम एक ही ईश्वर के दो अलग अलग नाम हैं? ऑप्शन ए है Kabirdas, option B Mahatma Gandhi, option C Swami Vivekananda, option D Tulsidas. तो अगर ये शब्द की बात करें, राम और रहीम एक ही ईश्वर के दो अलग अलग नाम है, ये शब्द कहा था संत कबीरदास ने। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचित किस धर्म की युक्ति है? ऑप्शन ए है रामचरितमानस की, ऑप्शन बी है रामायण की, ऑप्शन सी है श्रीमद् भगवत गीता की, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचिता, यह जो पंक्ति है यह है श्रीमद् भगवत गीता की। श्रीमद् भगवत गीता के उपदेश महाभारत के समय अर्जुन को श्री कृष्ण द्वारा दिए गए थे और इस इसमें श्रीमद् भगवत गीता में 700 श्लोक और 18 अध्याय हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया? ऑप्शन ए है महाराणा प्रताप ने, ऑप्शन बी है राणा संग्राम ने, ऑप्शन सी है राणा कुंभा ने, ऑप्शन डी है राणा रतन सिंह ने। अगर चित्तौड़ के विजय स्तंभ की बात करें, इसका निर्माण कराया था राणा कुंभा ने और चित्तौड़ का विजय स्तंभ राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित एक नौ मंजिली इमारत है जिसको मेवाड़ के राजा राणा कुंभा ने मोहम्मद खिलजी पर विजय के उपलक्ष्य में बनाया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है? ऑप्शन ए है निजामुद्दीन औलिया, ऑप्शन बी है फिरोज तुगलक, ऑप्शन सी है अमीर खुसरो, ऑप्शन डी है त्यागराज। तो ये शब्द दिल्ली अभी दूर है ये कहा था निजामुद्दीन औलिया के औलिया ने, और यह कौन थे? चिश्ती घराने के चौथे संत थे। और अगर हजरत निजामुद्दीन दरगाह की बात करें, यह दिल्ली में स्थित के निजामुद्दीन औलिया की दरगाह है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम क्या था? ऑप्शन ए है विवेकानंद, ऑप्शन बी है नरेंद्रनाथ दत्त, ऑप्शन डी है सी है देवव्रत, ऑप्शन डी है कृष्णदत्त। अगर हम स्वामी विवेकानंद की बात करें, इनका बचपन का नाम था नरेंद्र नाथ दत्त, और अगर इनके गुरु की नरेंद्र नाथ इनका बचपन का नाम था। अगर हम इनके गुरु की बात करें तो इनको इनके गुरु का नाम था परमहंस रामकृष्ण परमहंस। और अगर इनके जन्मदिन की बात करें, इनका जन्म 12 जनवरी अठारह में, 12 जनवरी अठारह में कहा हुआ था? कलकत्ता में हुआ था। ठीक है, इसलिए 12 जनवरी को हम इंटरनेशनल यूथ डे के रूप में मनाते हैं। अगर मैंने, मुझे याद आ रहा है कि मैंने भी आपको इनका जन्म बताया था पिछले क्वेश्चन में 1902 में, 1902 में उनका जन्म नहीं हुआ था, 1902 में उनकी हुई थी मृत्यु। तो अगर जन्म की बात करें, 12 जनवरी अठारह में इनका जन्म हुआ था, 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे। अगर इंटरनेशनल यूथ डे की बात करें तो इंटरनेशनल यूथ डे 12 अगस्त को मनाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? ऑप्शन ए है देवव्रत, ऑप्शन बी है सिद्धार्थ, ऑप्शन सी है नरेंद्र, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
अगर हम गौतम बुद्ध की बात करें तो इनके जो बचपन का नाम था वो था सिद्धार्थ। और अगर इनके पिता की बात करें, पिता का नाम था शुद्धोधन, माता की ना, माता का नाम था माया देवी। इनका जन्म लुम्बिनी नेपाल में हुआ था और मृत्यु की बात करें कुशीनगर उत्तर प्रदेश में हुआ था। और ये शाक्य वंश से संबंधित थे और इनने बौद्ध धर्म का प्रचार करता था। बौद्ध धर्म के अनुसार चार आर्य सत्य थे, जो क्या थे? आ, पहला था दुख, दूसरा था दुख का कारण, तीसरा था दुख के निरोध और चौथा था दुख के निरोध का मार्ग। जिसमें दुख का मतलब था इस दुनिया में दुख ही दुख है, ठीक है। और उसके बाद इसका कारण क्या बताया था इन्होंने? इसका कारण बताया था तृष्णा, मतलब कि इससे ईर्ष्या और चाहत दुख का कारण है, ये दुख का कारण बना था। अब इसके निरोध मतलब निरोध को इसको रोकने के उपाय क्या बनाए बताए थे इन्हें? इसके रोकने के लिए इन्हें अष्टांग मार्ग दिए थे, ठीक है। और दुख को रोकने के मार्ग को ही इन्होंने अष्टांग मार्ग का नाम दिया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, गुरु नानक का वास्तविक नाम क्या था? ऑप्शन ए है गुरु, ऑप्शन बी है गुरु नानक, ऑप्शन सी है नानक, ऑप्शन डी है नरेंद्र नाथ। तो अगर गुरु नानक की बात करें, इनका वास्तविक नाम था नानक और इनका जन्म तलवंडी नामक स्थान में हुआ था, जो वर्तमान समय में पाकिस्तान में है और अभी ये इसका नाम ननका साहिब नाम से प्रसिद्ध है। और इनकी मृत्यु की बात करें तो करतारपुर में इनकी मृत्यु हुई थी और ये सिख धर्म के प्रवर्तक थे, मतलब इन्होंने सिख धर्म के संस्थापक थे गुरु नानक देव। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, दुनिया में संगीत की दुनिया में सितार के जादूगर नाम से जाने जाते हैं। ऑप्शन ए है रहीम सेन, ऑप्शन बी है त्यागराज, ऑप्शन सी है तानसेन और ऑप्शन डी है पुरंदर दास। अगर संगीत की दुनिया में सितार के जादूगर की बात करें तो सितार के जादूगर नाम से फेमस है रहीम सेन। अगर सितार के जनक की बात करी जाए तो सितार के जनक है अमीर खुसरो। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? ऑप्शन ए है मोहम्मद खुसरो, ऑप्शन बी है मोहम्मद हसन, ऑप्शन सी है मोहम्मद खान, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। अगर अमीर खुसरो के वास्तविक नाम की बात करें, इनका वास्तविक नाम था मोहम्मद हसन।
और इनका जन्म उत्तर प्रदेश के एटा नामक स्थान में हुआ था। और इनके अन्य नाम की बात करें तो इनका अन्य नाम है अब्दुल हसन यामीन उद्दीन खुसरो। क्या है? अब्दुल हसन यामीन उद्दीन खुसरो। और एक और नाम है, वो क्या है? अमीर सैफुद्दीन खुसरो। ठीक है, दो नाम हो गए, अब्दुल हसन यामीन उद्दीन खुसरो, अमीर सैफुद्दीन खुसरो। और यह लगभग आठ सुल्तानों के दरबार में रहे थे, जिनको सर्वप्रथम खिलजी खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी द्वारा अपने दरबार में रखा गया था। उसके बाद ये तुगलक वंश में भी कवि रहे और तुगलक वंश में इन्होंने तुगलकनामा नाम, नामक रचना करी और इनकी एक प्रमुख रचना है लैला मजनू की, जो कहानी है वो अमीर खुसरो द्वारा ही लिखित एक कहानी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, तोताए हिंद के उपनाम से जाने जाते हैं। ऑप्शन ए है इब्न बतूता, ऑप्शन बी है अमीर, ऑप्शन डी है अमीर खुसरो, ऑप्शन डी है दयाराम। तो अगर तोताए हिंद की बात करें तो तोताए हिंद से जाने जाते हैं अमीर खुसरो। ठीक है, और अमीर खुसरो को तोताए हिंद की उपाधि किसने दी थी? इनके गुरु निजामुद्दीन औलिया द्वारा इनको तोताए हिंद की उपाधि दी गई थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, उमाकांत और रमाकांत गुच्चेदा बंधु क्या हैं? ऑप्शन ए है ध्रुपद गायक, ऑप्शन बी है कथक नर्तक, ऑप्शन डी है सरोज संगीतज्ञ, ऑप्शन डी है तबला तबला वादक। अगर उमाकांत रमाकांत की बात करें, यह थे एक, यह है एक ध्रुपद गायक, ध्रुपद गायक। अब ध्रुपद क्या है? नाटकीय संगीत के अनुसार अगर कोई भी स्वर आ रहा है, कोई भी संगीत बन रहा है, तो उसमें सबको सुर ताल आपस में मिलने चाहिए। जैसे अगर कहीं पर संगीत बज रहा है, कोई गा रहा है, साथ में तबला बज रहा है, गिटार बज रहा है और बहुत सारी चीजें इंस्ट्रूमेंट बज रहे हैं, तो उनका सब एक लय, एक सीक्वेंस में, एक पिच में होनी चाहिए। ठीक है, तो इस सीक्वेंस को इनने कहा ध्रुव, ध्रुव। ठीक है, इसको कह दिया ध्रुव, और इस पूरे पैराग्राफ को, मतलब एक पूरे संगीत को ध्रुपद कहा गया, कहा गया। तो इसी, इसी के गायक हैं कौन? ध्रुव, उमाकांत और रमाकांत बंधु। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सुविख्यात ठुमरी गायिका गिरजा देवी का संबंध है। ऑप्शन ए है बनारस घराने से, ऑप्शन बी है लखनऊ घराने से, ऑप्शन डी है जयपुर घराने से, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। अगर सुविख्यात ठुमरी गायिका की बात करें तो इनका संबंध है बनारस घराने से। ठीक है, option number A is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन प्राचीनतम हिंदुस्तान की गायन शैली है। ऑप्शन ए है गजल, ऑप्शन बी है ध्रुपद, ऑप्शन डी है ठुमरी, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
तो अगर प्राचीन हिंदुस्तान की गायन शैली की बात करें तो प्राचीन हिंदुस्तान की गायन शैली है Dhrupad. Option number B is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पंडित भीमसेन जोशी के क्रियाकलाप का क्षेत्र क्या है होता है? तो ऑप्शन ए है शिक्षा, ऑप्शन बी है साहित्य, ऑप्शन डी है पत्रकारिता, ऑप्शन डी है शास्त्रीय संगीत। अगर हम पंडित भीमसेन जोशी की बात करें तो इनका जो क्रियाकलाप का क्षेत्र है वो है शास्त्रीय संगीतज्ञ। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, शास्त्रीय संगीत के सिद्धांत की विवेचना कहाँ से ली गई है? ऑप्शन ए है यजुर्वेद, ऑप्शन बी है सामवेद, ऑप्शन सी है ऋग्वेद, ऑप्शन डी है अर्थवेद। अगर शास्त्रीय संगीत की बात करें, अगर किसी भी संगीत की बात करें तो उसकी जो परिकल्पना अगर पूछी जाए कहाँ से ली गई है तो वो ली गई है सामवेद से। और सामवेद क्या है? एक वेद है जो सबसे नया और सबसे छोटा वेद है। अगर वेदों की संख्या पूछी जाए तो चार वेद हैं, यजुर्वेद, सामवेद, ऋग्वेद, अर्थवेद, जिन जिसमें यजुर्वेद सबसे पुराना और सबसे बड़ा वेद है। अगर वेदों की संख्या चार होगी, अगर वेदांग पूछे जाए तो वेदांग की संख्या अठारह छह होती है। ठीक है, वेदों को समझने के लिए वेदांग बनाए गए। और अगर पुराण पूछा जाए तो पुराणों की संख्या होगी अट्ठारह। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, प्रातः प्रातः काल में गाए जाने वाला राग होता है। ऑप्शन ए है टोडी, ऑप्शन बी है दरबारी, ऑप्शन सी है भोपाली, ऑप्शन डी है भीम पलासी। अगर प्रातः काल में गाए जाने वाला राग की बात करें तो प्रातः काल में राग गाया जाता है दरबारी। अगर राग की बात करें तो राग क्या होता है? किसी खास धुन में बैठाए गए स्वर का ढांचा, मतलब अगर स्वरों को एक स्पेशल धुन में हम उनको अरेंज कर देंगे तो उसको कहेंगे राग। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, राग द्वेष राग देश किस प्रहर में गाया जाता है? तो ऑप्शन ए है प्रातःकाल में, ऑप्शन बी है मध्यकाल में, ऑप्शन सी है रात्रि के प्रथम पहर में, ऑप्शन डी है रात्रि के द्वितीय पहर में। तो अगर राग देश की बात करें तो राग देश गाया जाता है रात्रि के द्वितीय पहर में। ठीक है, और पहर क्या होता है? पहर क्या होता है? जो प्राचीन काल में 24 घंटों को आठ पहर में बांटा गया। पहर क्या थे? मतलब एक टाइम इंटरवल, चार चार, मतलब जो चौबीस घंटे हैं उनको आठ पहर में, चार पहर दिन के, चार पहर रात के, और प्रत्येक पहर का टाइम अप्रोक्स तीन से साढ़े तीन घंटा होता था। अब ये क्यों? क्योंकि जो पहर हैं गर्मियों के समय दिन बड़े हो जाते हैं, रात छोटी हो जाती है, तो उस समय दिन का पहर का समय ज्यादा हो जाता है, और ठंडियों के समय रात बड़ी होती है तो रात के पहर का समय ज्यादा होता है। तो जो प्रातः प्रातः काल का पहर है वो सूर्य के उगते ही शुरू हो जाता है, और जो रात्रि का प्रथम पहर है वो सूर्य के ढलते ही शुरू हो जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, जनकों का, गजलों का जनक किसके कहा जाता है? ऑप्शन ए है उमर खुसरो को, ऑप्शन बी है अमीर खुसरो को, ऑप्शन सी है बहादुर शाह जफर को, ऑप्शन डी है उमर खयामान को। तो अगर गजलों के जनक की बात करें तो गजलों के जनक कहा जाता है अमीर खुसरो को। अमीर खुसरो का बचपन का नाम था मोहम्मद हसन, और इनको क्या कहा जाता है? तोतिया हिंद भी कहा जाता है, और सिता, सितार का जनक भी अमीर खुसरो को ही कहा जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कहाँ प्रकाशित हुआ था? ऑप्शन ए है आनंद मठ में, ऑप्शन बी है गीतांजलि में, ऑप्शन डी है विश्री भक्स में, ऑप्शन डी है केसरी में। हमारे राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम की बात करते हैं जो ये सर्वप्रथम आनंद मठ में प्रकाशित हुआ था, और इसके रचयिता इसके रचयिता कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर जी राष्ट्रीय गीत के रचयिता हैं। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है पुरंदर दास को, ऑप्शन डी है स्वाति तिरुपाल को, ऑप्शन डी है त्यागराज, ऑप्शन सी है त्यागराज को, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो कर्नाटक संगीत के पितामह की बात करें तो पितामह कहा जाता है पुरंदर दास को कहा जाता है कर्नाटक संगीत के पितामह। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान समय में हिंदुस्तान हिंदुस्तानी संगीत की सर्व, सर्वाधिक लोकप्रिय गायन शैली है। ऑप्शन ए है ख्याल, ऑप्शन बी है ठुमरी, ऑप्शन सी है टप्पा, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। अगर हिंदुस्तानी संगीत की सर्वा सर्वाधिक लोकप्रिय गायन शैली की बात करें तो वो है ख्याल, ठीक है। और गायन शैली की बात करें तो हमारे हिंदुस्तान में दस प्रकार की गायन शैलियां हैं। और गायन शैली क्या होता है? गान सिंगिंग करने के अलग अलग तरीकों को गायन शैली कहा जाता है। अगर सबसे प्राचीन की बात करें तो सबसे प्राचीन होगी ख्याल, और नहीं सॉरी सबसे लोकप्रिय की बात करें तो सबसे लोकप्रिय होगी ख्याल, और सबसे प्राचीन ध्रुपद सबसे प्राचीन लोक गायन शैली है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, तमाशा संगीत नाटक का प्रसिद्ध लोक स्वरूप है और यह संबंधित है।
ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश से, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश से, ऑप्शन सी है तमिलनाडु से, ऑप्शन डी है महाराष्ट्र से। तो अगर हम तमाशा संगीत की बात करें तो यह एक महाराष्ट्र का प्रसिद्ध लोक स्वरूप है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, चरकुला प्रमुख लोक नृत्य है। ऑप्शन ए है बुंदेलखंड का, ऑप्शन बी है अवध का, ऑप्शन सी है ब्रजभूमि का, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो अगर चरकुला प्रमुख लोक नृत्य की बात करें, यह है ब्रजभूमि का, सॉरी, और ब्रजभूमि का है, ब्रजभूमि उत्तर प्रदेश में स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक की लोक रंगभूमि है। ऑप्शन ए है यक्षगान, ऑप्शन बी है भवाई, ऑप्शन सी है भगवत मेला, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। अगर कर्नाटक की लोक रंगभूमि की बात करें तो कर्नाटक में क्या फेमस है? यक्षगान कर्नाटक की लोक रंगभूमि है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस भाग में बम्बू नृत्य प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए है मेघालय में, ऑप्शन बी है मिजोरम में, ऑप्शन डी सी है नागालैंड में, ऑप्शन डी है मणिपुर में। तो अगर बम्बू नृत्य की बात करें तो बम्बू नृत्य कहाँ का फेमस नृत्य है? मेघालय का फेमस नृत्य है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, इक्केबाज इकेबान किसका जापानी रूप है? ऑप्शन ए है फूलों की युद्ध कला का, ऑप्शन बी है फूलों की सजावट का, ऑप्शन डी है आधुनिक चित्रकारी का, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। अगर इकेबान की बात करें तो इकेबान जापानी में क्या शब्द है? इसका मतलब है फूलों की सजावट। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से युद्ध संबंधी नृत्य कौन सा है? ऑप्शन ए है भांगड़ा, ऑप्शन बी है मेघालय का बम्बू नृत्य, ऑप्शन सी है कथकली, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। अगर हम युद्ध संबंधी नृत्य की बात करें तो वह नृत्य होता है, युद्ध संबंधी नृत्य वह नृत्य होता है जो युद्ध के समय गाया किया जाता है। और इन ऑप्शनों में option number B is correct answer. Meghalaya का जो बम्बू नृत्य है वो ये युद्ध नृत्य है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, शेखावटी के प्रसिद्ध नृत्य का नाम है। ऑप्शन ए है गीदड़, ऑप्शन बी है थेर, ऑप्शन सी है घूमर, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
तो शेखावट का प्रसिद्ध नृत्य का नाम है गीदड़। और शेखावट कहाँ है? शेखावट एक महाराष्ट्र में स्थित एक लोकेशन है जहाँ पे यह नृत्य खेला जाता है। यह नृत्य सिर्फ पुरुषों द्वारा होली के त्योहार में खेला जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बस्तर में डंडारिया नृत्य किस त्योहार पर आयोजित होता है? ऑप्शन ए है होली पे, ऑप्शन बी है गावा, ऑप्शन बी है नवाखानी पे, ऑप्शन डी है दिवाली पे। तो अगर बस्तर के डंडारिया नृत्य की बात करें, यह खेला जाता है होली पे। और बस्तर कहाँ है? बस्तर उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो अगर पूछा जाए डंडारिया नृत्य कहाँ का है, तो डंडारिया नृत्य है उत्तर प्रदेश का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कारागार धार्मिक लोक नृत्य संबंधित है। ऑप्शन ए है पंजाब से, ऑप्शन बी है कर्नाटक से, ऑप्शन डी है तमिलनाडु से, ऑप्शन सॉरी ऑप्शन सी तमिलनाडु से, ऑप्शन डी केरला से। अगर कारागार धार्मिक लोक नृत्य की बात करें तो कारागार धार्मिक लोक नृत्य है तमिलनाडु से। Option number C is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिंबावती देवी किस प्रकार के नृत्य के लिए सुविख्यात है? ऑप्शन ए है भरतनाट्यम, ऑप्शन बी है मणिपुरी, ऑप्शन सी है कुचिपुड़ी, ऑप्शन डी है ओडिसी। अगर बिंबावती देवी की बात करें, यह मणिपुरी नृत्य से रिलेटिव है। और मणिपुरी क्या है? एक प्रकार का शास्त्रीय नृत्य है और इसमें क्या राधा और कृष्ण के प्रेम को वर्णित किया जाता है, मतलब दिखाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अच्छन महाराज का क्षेत्र है। ऑप्शन ए है नृत्यक, ऑप्शन बी है पेंटिंग, ऑप्शन सी है लेखन वादक, ऑप्शन डी है संगीतज्ञ। तो अगर अच्छन महाराज की बात करें तो अच्छन महाराज क्या है? एक नृत्यक है। और कौन से नृत्य की? यह एक शास्त्रीय नृत्यक है और शास्त्रीय में भी कथक के नृत्यक हैं अच्छन महाराज। और यह किसके पिता हैं? बिरजू महाराज के पिता हैं अच्छन महाराज। तो बिरजू महाराज भी कथक के नर्तक हो गए, अच्छन महाराज भी कथक के नर्तक हो गए और शंभू महाराज भी इसमें कथक के नर्तक हैं। तो कथक के नर्तक तीन हो गए, बिरजू महाराज, शंभू महाराज और अच्छन महाराज। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्न नृत्य शैलियों में से किसका उद्गम पूर्व भारत में है? ऑप्शन नंबर ए है भरतनाट्यम, ऑप्शन नंबर बी है कथकली, ऑप्शन नंबर सी है कुचिपुड़ी, ऑप्शन डी है मणिपुरी।
तो अगर उद्गम उत्तर पूर्वी भारत की बात करें, जिस नृत्य का उद्गम पूर्वी भारत में है वो है कुछ मणिपुरी, क्योंकि मणिपुरी उत्तर पूर्वी भारत में पड़ता है, ठीक है। और अगर भरतनाट्यम की बात करें, यह तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है, कथकली केरला का शास्त्रीय नृत्य है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है और मणिपुरी मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक देव नृत्य है? ऑप्शन ए है कुचिपुड़ी, ऑप्शन बी है कथकली, ऑप्शन सी है मोहिनीअट्टम और ऑप्शन डी है भांगर। अगर इनमें से देव नृत्य की बात करें तो कुचिपुड़ी एक प्रकार का देव नृत्य है और ये किस कौन सी कैटेगरी में आता है? शास्त्रीय नृत्य की कैटेगरी में आता है। और कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? आंध्र आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सात टापुओं का शहर किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है मुंबई को, ऑप्शन बी है कोलकाता, ऑप्शन सी है कोची, ऑप्शन डी है उड़ीसा। अगर सात टापुओं के शहर की बात करें तो सात टापुओं के शहर कहा जाता है मुंबई को, ठीक है। और हम कुछ यहाँ पे रिवीजन कर लेते हैं, कुछ देख लेते हैं शहर जिनको उनके उपनाम, जैसे क्वीन ऑफ डेक्कन पुणे को कहा जाता है, मसालों का बगीचा केरल को कहा जाता है, भारत का पिटसबर्ग जम, जमशेदपुर को कहा जाता है, भारत का प्रवेश द्वार मुंबई को कहा जाता है, डायमंड हार्बर कोलकाता को कहा जाता है, बुनकरों का शहर कहा जाता है पानीपत को। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शास्त्रीय नृत्य नहीं है? ऑप्शन ए है उड़ीसी, ऑप्शन बी है मणिपुरी, ऑप्शन सी है गरबा, ऑप्शन डी है कथक। तो अगर हम शास्त्रीय नृत्य की बात करें तो उड़ीसी उड़ीसा का शास्त्रीय नृत्य है, मणिपुरी मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य है, कथक उत्तरी भारत का शास्त्रीय नृत्य है। तो ऑप्शन नंबर सी इज सही करेक्ट आंसर, क्योंकि गरबा कोई शास्त्रीय नृत्य नहीं है जो गुजरात में खेला गया एक खेला जाने वाला लोक नृत्य है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मुखौटा नृत्य का संबंध किस नृत्य शैली से है? ऑप्शन नंबर ए है कुचिपुड़ी से, ऑप्शन नंबर बी है मणिपुरी से, ऑप्शन नंबर सी है कथकली से, ऑप्शन नंबर सी है उड़ीसी से। तो अगर मुखौटा नृत्य की बात करें तो मुखौटा कहाँ का एक नृत्य शैली है? कथकली की एक नृत्य शैली है, ठीक है। और कथकली कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? यह एक केरला का शास्त्रीय नृत्य है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कथक कहाँ का नृत्य है? ऑप्शन ए है उत्तरी भारत का, ऑप्शन बी है मणिपुर का, ऑप्शन सी है उड़ीसा का, ऑप्शन डी है केरला का।
तो अगर कथक नृत्य की बात करें तो कथक नृत्य कहाँ का एक शास्त्रीय नृत्य है? उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है। कथक के अगर नर्तक की बात करें तो बिरजू महाराज, शंभू महाराज और अच्छन महाराज कथक के फेमस डांसर हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ये मुखौटा नृत्य होगा। आप इस टाइप से मुखौटा पहन के लोग नृत्य करते हैं, तो ये ये कौन सा नृत्य कहलाता है? कथकली केरल में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, राग मियाँ के मल्हार का रचयिता किसको माना जाता है? ऑप्शन नंबर ए है Amir Khusro, option number B Tansen, option number C Swami Haridas, option number D Baiju Bawra. अगर राग मियाँ के मल्हार की बात करें तो राग मियाँ के मल्हार के रचयिता कौन है? तानसेन राग मियाँ के मल्हार के रचयिता हैं। अगर तानसेन के बचपन के नाम की बात करें तो रामतुन तानसेन का बचपन का नाम था। और इनके मकबरे की बात करें तो इनका मकबरा ग्वालियर में स्थित है और यह एक शास्त्रीय संगीतज्ञ थे और यह अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। अगर अकबर के नौ रत्नों की बात करें तो जो यहाँ पे लिस्ट दे रखी है आपको, जो याद करना बहुत जरूरी है क्योंकि इससे एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सीक्वेंस या तो इनके बारे में पूछ लिया जाए कौन सा नवरत्न नहीं है, या एक दे देगा इनमें से कौन नवरत्न है, ऐसे पूछे जाते हैं। एसएससी एग्जाम में हो गए और रेलवे के एग्जाम में हो गए। तो एक बीरबल हो गया, अब्दुल फजल हो गया, तानसेन हो गया, भगवान दास हो गया, अब्दुल रहीम खाने खाना हो गया, टोडरमल हो गया, मानसिंह हो गया, मुल्ला दो प्याजा हुआ और हकीम हुकमान हो गए। ठीक है, आप इसको दो तीन बार याद करिए और एक दो बार कॉपी में लिख लीजिए, याद हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सुप्रसिद्ध सुप्रसिद्ध चित्र बनी ठनी किस शैली पर आधारित है? ऑप्शन नंबर ए है जयपुरी शैली पे, ऑप्शन बी है कांगड़ा शैली पे, ऑप्शन सी है बूंदी शैली पे, ऑप्शन डी है किशनगढ़ शैली पे। तो अगर प्रसिद्ध चित्र बनी ठनी की बात करें, यह किशनगढ़ शैली पर आधारित एक चित्रकला शैली है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, Indira Gandhi centre for atomic research किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है राजस्थान में, ऑप्शन बी है तमिलनाडु में, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र में, ऑप्शन डी है केरला में। अगर centre Indira Gandhi centre for atomic research की बात करें इंस्टीट्यूट की, यह कहाँ है? तमिलनाडु में स्थित है। और अगर इंदिरा गांधी जी की समाधि स्थल की बात करें तो इनका समाधि स्थल दिल्ली में स्थित है, जिस जो किस नाम से जाना जाता है? शक्ति स्थल से। और अंतर्राष्ट्रीय इंदिरा गांधी हवाई अड्डे की बात करें, यह भी दिल्ली में स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, औरत नामक चित्र का चित्रांकन किसने किया है? ऑप्शन ए है जैमिनी राय ने, ऑप्शन बी है सतीश गुजराल ने, ऑप्शन डी है नंदलाल बोस ने, ऑप्शन डी है रविंद्रनाथ ठाकुर ने।
तो अगर औरत नामक चित्र का चित्रांकन की बात करें, यह करा है रविंद्रनाथ ठाकुर ने। Option number D is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, काला चांद नामक चित्र का चित्रांकन किसने किया है? ऑप्शन ए है सतीश गुजराल, ऑप्शन डी है Nandlal Bose, option C Satish Gujral, option D Jaimini Rai. तो ऑप्शन बी और सी तो सेम ही हो गए। तो अगर काला चांद की बात करें तो काला चांद किसका, किसके द्वारा बनाया गया चित्र है? सतीश गुजराल द्वारा बनाया गया चित्र है। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद मसूर किस शासक काल के प्रसिद्ध चित्रकार थे? ऑप्शन ए है शाहजहां, ऑप्शन बी है जहांगीर, ऑप्शन सी है औरंगजेब, ऑप्शन बी है डी है अकबर। तो अगर उस्ताद मैसूर की बात करें, यह जहांगीर के शासनकाल के चित्रकार थे। और अगर जहांगीर के मकबरे की बात करें तो जहांगीर का मकबरा लाहौर में है और जहांगीर ने किस को मरवाया था? गुरु अर्जुन देव को। और शाहजहां की बात करें, शाहजहां का मकबरा आगरा, आगरा में है। औरंगजेब की बात करें, इसका मकबरा दौलताबाद में है। और अकबर की बात करें, इसका मकबरा सिकंदरा में है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसने पेंटिंग की शुरुआत फिल्म पोस्टर से की? ऑप्शन ए है सतीश गुजराल, ऑप्शन बी है एम एस हुसैन, ऑप्शन सी है रविंद्रनाथ ठाकुर, ऑप्शन डी है नंदलाल बोस। तो पेंटिंग की शुरुआत फिल्म पोस्टर से किसने करी? एम एफ हुसैन ने। Option number B is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सरन रानी को किस क्षेत्र में ख्याति प्राप्त है? ऑप्शन ए है संगीत में, ऑप्शन बी है नृत्य में, ऑप्शन सी है साहित्य में, ऑप्शन डी है चित्रकला, चित्रकला में। तो अगर सरन रानी की बात करते हो, सरन रानी एक क्या थी? चित्रकला, चित्रकला के लिए ख्याति प्राप्त है। Option number D is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मधुबनी लोक कला किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन ए है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन बी है राजस्थान, ऑप्शन सी है बिहार, ऑप्शन डी है गुजरात। गुजरात। अगर मधुबनी कला की बात करें तो मधुबनी लोक कला कहाँ की है? बिहार की एक लोक कला है। लोक कला क्या होती है? भारत में अनेक प्रकार की जनजातियां रहती हैं, तो इन जनजातियों की पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही परंपराओं को लोक कला कहते हैं। जैसे अल्पना पश्चिम बंगाल की होगी, मधुबनी बिहार की होगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मोनालिसा क्या है? ऑप्शन ए है गायिका, ऑप्शन बी एक चित्र, एक फ्रांसीसी गुप्तचर, फ्रांसीसी गुप्तचर, ऑप्शन डी उपन्यास।
अगर मोनालिसा की बात करें तो मोनालिसा एक चित्र है। आपने ये दीवारों पर लटके हुए इस टाइप की पेंटिंग देखी हुई, यह पेंटिंग किसकी मोनालिसा की, और इसको किसने बनाया था? लियोनार्डो डी विंची द्वारा इसको बनाया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अजंता चित्रकारिता किस कला से संबंधित है? ऑप्शन किस काल से संबंधित है, सॉरी। ऑप्शन ए है मौर्य काल से, ऑप्शन बी है गुप्त काल से, ऑप्शन सी है बौद्ध काल से, ऑप्शन डी है हड़प्पा काल से। अजंता चित्रकारिता की बात करें तो यह है गुप्त काल से संबंधित। अगला क्वेश्चन है, अजंता चित्रकारिता का विषय वस्तु निम्न में से किस से संबंधित है? ऑप्शन ए है जैन धर्म से, ऑप्शन बी है शैव धर्म से, ऑप्शन सी है बौद्ध धर्म से और ऑप्शन डी है वैष्णव धर्म से। तो अगर अजंता चित्रकारिता की बात करें यह बौद्ध धर्म से है। अगर अजंता गुफाओं की बात करें यह औरंगाबाद महाराष्ट्र में है, जहां पे 29 चट्टानों को काटकर बौद्ध स्मारक बनाए गए हैं। और बौद्ध धर्म के प्रवर्तक की बात करें तो बौद्ध धर्म के प्रवर्तक थे संस्थापक गौतम बुद्ध। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अजंता चित्रकारिता का निरूपण, अजंता के चित्रकारी में क्या निरूपण किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है जातक, ऑप्शन नंबर बी है महाभारत, ऑप्शन सी है रामायण, ऑप्शन डी है पंचतंत्र। अजंता चित्रकारिता की बात करें तो इसमें किसको जातक को निरूपण करा, करा गया है। जातक का मतलब क्या है? बुद्ध धर्म से, भगवान बुद्ध से पहले। तो यह एक बौद्ध धर्म से रिलेटेड टर्म है। और अगर भग, भगवान बुद्ध की बात करें, गौतम बुद्ध की बात करें तो इनका जन्म लुम्बिनी नेपाल में हुआ था और इनको मोक्ष कुशीग्राम उत्तर प्रदेश में मिली थी। इनके पिता का नाम शुद्धोधन था, माता का नाम माया देवी था और ये कौन से वंश के थे? शाक्य वंश से संबंधित थे। इनके बचपन का नाम था सिद्धार्थ। और इन्होंने चार आर्य सत्य दिए थे, जो कौन कौन से, जिनमें इनने बताया था कि पूरी दुनिया में दुख है और इनके निवारण के लिए इन्हें अष्टांग मार्ग की दिखाए थे। और पूछा जाए कि त्रिपिटक निम्नलिखित में से कौन से धर्म से है, तो त्रिपिटक भी बौद्ध धर्म से ही रिलेटिव एक टर्मोलॉजी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भागवत धर्म के प्रवर्तक कौन थे? ऑप्शन ए है जनक, ऑप्शन बी है कृष्ण, ऑप्शन सी है याज्ञवल्क्य, ऑप्शन सी है बाद राणायन बद्री नारायण।
तो अगर भागवत धर्म की बात करें तो भागवत धर्म के प्रवर्तक हैं। Option number B is correct answer, Krishna. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अग्निग्रह के धर्मावलंबी का पूजा स्थल है। ऑप्शन ए है जैन धर्म का, ऑप्शन बी है यहूदी का, ऑप्शन सी है बौद्ध धर्म का, ऑप्शन डी है पारसी धर्म का। अगर अग्निग्रह की बात करें तो अग्निग्रह कौन से धर्म से रिलेटिव है? अग्निग्रह है पारसी धर्म से रिलेटिव। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण दिया? ऑप्शन ए है शैव धर्म को, ऑप्शन बी है वैष्णव धर्म को, ऑप्शन सी है जैन धर्म को, ऑप्शन डी है बौद्ध धर्म को। तो अगर अगर चोल राजाओं की बात करें, इन्होंने शैव धर्म को संरक्षण दिया। शैव धर्म क्या था? जो लोग भगवान शिव को मानते थे उन्हें शैव धर्म कहते थे, और वैष्णव धर्म भगवान विष्णु को मानने वाले, जैन धर्म जैन को और बौद्ध धर्म बौद्ध को। तो चोल राजाओं ने इस धर्म को संरक्षण करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण मंदिर बनाए। कौन कौन से? तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर जो चोल राजाओं ने बनाया, गायका कोंडम चोलापुरम जो भी तमिल गायका कोंडम में तमिल तमिलनाडु में है, दारसूल तमिलनाडु में स्थित ऐरावत मंदिर, ये किसने? शिव से रिलेटिव मंदिर जो चोल राजाओं ने बनाए। अगर चोल राजाओं की राजधानी की बात करें तो चोल राजाओं की राजधानी थी उय्यूर, उरैयूर। अगला अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा महाकाव्य है। ऑप्शन नंबर ए है महाभारत, ऑप्शन नंबर बी है रामायण, ऑप्शन नंबर सी है फेरी क्वीन और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो अगर सबसे बड़े महाकाव्य की बात करें तो सबसे बड़ा महाकाव्य है Mahabharata. Option number A is correct answer. और महाभारत के रचयिता की बात करें वेद व्यास से, और हिंदू कथाओं के मानने के अनुसार यह है कि महाभारत को वेद वेद व्यास द्वारा बोला गया था और गणेश जी द्वारा लिखा गया था। अगला क्वेश्चन है, हरिप्रसाद चौरसिया जिनका हाल ही में निधन हो गया वे एक थे। ऑप्शन ए है प्रवीण बंसी वादक, प्रवीण सरोज वादक, प्रवीण तबला वादक या इनमें से कोई नहीं। अगर हरिप्रसाद चौरसिया की बात करें, यह एक प्रवीण बंसी वादक थे और ये कहाँ से रिलेटिव थे? इलाहाबाद उत्तर प्रदेश से रिलेटिव थे हरिप्रसाद चौरसिया जी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, गुदई महाराज का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? ऑप्शन है तबला, वायलिन, सितारा या इनमें से कोई नहीं।
अगर गुदई महाराज की बात की जाए तो इनका संबंध है तबले से, ये तबला वादक थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मुंह से बज से बजाए जाने वाला यंत्र है। ऑप्शन ए है इकतारा, ऑप्शन बी है अलगोज अलगोजा, ऑप्शन सी है तासा और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से मुंह से बजाए हुए वाद्य यंत्र की बात करें वो है अलगोजा। अलगोजा आपने देखा होगा कुछ इस टाइप का दिखता है, ये है अलगोजा जो ये आदमी बजा रहा है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अगर पूछा जाए शिशुर वाद्य यंत्र तो वो भी अलगोजा होगा, क्योंकि मुंह से बजाने वाले वाद्य यंत्र को शिशुर वाद्य यंत्र भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, अल्बर्ट आइंस्टीन कौन से वाद्य यंत्र को बजाने में निपुण थे? ऑप्शन ए है सितारा, ऑप्शन बी है गिटार, ऑप्शन सी है बांसुरी और ऑप्शन डी है वायलिन। अगर अल्बर्ट आइंस्टीन की बात करते हैं तो ये किसको, ये क्या बजाते थे? वायलिन में निपुण थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, संगीत यंत्र तबला का प्रचलन किसने किया? ऑप्शन ए है आदिल शाह ने, ऑप्शन बी है अमीर खुसरो ने, ऑप्शन सी है तानसेन ने, ऑप्शन डी है बैजू बावरा ने। अगर तबले की बात करें तो तबला का प्रचलन किसने कराया था? अमीर खुसरो ने। और अमीर खुसरो ने तबले का भी प्रचलन का, करा था, अलगो और सितार का, सितार का भी, और इनको गजलों का पिता भी कहा जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र वायु द्वारा संचालित होता है? ऑप्शन है वीणा, सितारा, शहनाई और सतूर। अगर वायु द्वारा संचालित की बात करें तो जो शहनाई शादियों में बजाई जाती है वो वायु द्वारा संचालित होती है और ये एक शिशुर वाद्य यंत्र है, मतलब मुंह से बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र है शहनाई। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सितारा का जनक निम्नलिखित में से माना जाता है। ऑप्शन ए है अमीर खुसरो, ऑप्शन बी है तानसेन, ऑप्शन सी है बैजू बावरा, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो अगर सितारे के जनक की बात करते हैं तो सितारे के जनक जो हैं वो हैं Amir Khusro. Option number A is correct answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रसिद्ध वायलिन वादक है? ऑप्शन ए है परवीन सुल्तान, ऑप्शन बी है professional T N Krishnan, option D है सोनाली मानसिंह और ऑप्शन डी है अमृता शेरगिल।
तो अगर प्रसिद्ध वायलिन वादक की बात करें निम्न से तो प्रोफेशनल टी एन कृष्णा प्रसिद्ध वायलिन वादक थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुशिर वाद्य यंत्र है? ऑप्शन है सरोद, ऑप्शन बी है वीणा, ऑप्शन सी है बांसुरी और ऑप्शन डी है सतूर। तो इनमें से सुशिर वाद्य यंत्र की बात करते हैं तो क्या है? बांसुरी एक सुशिर वाद्य यंत्र है जो मुंह द्वारा बजाई जाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, तो और यहाँ पे आपने ये एक सतूर का डायग्राम दिखाया गया है जो इस टाइप के दिखाई देने वाला वाद्य यंत्र कहलाता है सतूर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मोहन वीणा का आविष्कार किसने किया? ऑप्शन ए है मोहन भट्ट, मनमोहन भट्ट ने, ऑप्शन बी है चतुर मालिक ने, ऑप्शन बी है अलाउद्दीन ने, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो अगर मोहन वीणा की बात करते तो मोहन वीणा का आविष्कार किसने कहा करा? मनमोहन भट्ट ने करा था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, जाकिर हुसैन कौन से वाद्य यंत्र को बजाते थे? ऑप्शन है सारंगी, ऑप्शन बी है सितार, ऑप्शन सी है तबला और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो अगर जाकिर हुसैन की बात करें तो जाकिर हुसैन क्या बजाते थे? एक तबला वादक थे जाकिर हुसैन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सुशिर वाद्य यंत्र है? ऑप्शन है बांसुरी, option B violin, option C sarangi और ऑप्शन डी सितार। सुशिर वाद्य यंत्र की बात करें तो बांसुरी एक सुशिर वाद्य यंत्र है। Option number A is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र तंत्री वाद्य यंत्र नहीं है? ठीक है, अब पूछ लिया तंत्री वाद्य यंत्र के बारे में, तो ऑप्शन क्या है? बांसुरी, वायलिन, सारंगी और संतूर। ऑप्शन हो जाएगा ए इज करेक्ट आंसर, क्योंकि जो बांसुरी है वो क्या है? सुशिर वाद्य यंत्र है। तो वायलिन क्या होती है? वायलिन होती है इस टाइप से, ये होती है, अगर जिसमें कोई मैकेनिकल चीज लगी हो, मतलब तार वार चीजें लगी हो, तो हम उसको कहेंगे तंत्री वाद्य यंत्र। जैसे वायलिन ऐसे बजाई जाती है, तार के कोई मुंह का प्रयोग नहीं होता, तो वायलिन हो गया एक तंत्री वाद्य यंत्र। उसके बाद सारंगी, सारंगी कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है, इसको भी इससे बजाया जाता है, ठीक है, तो ये भी एक तंत्री वाद्य यंत्र है। अगर बात करें संतूर की, और संतूर ये इस टाइप का वाद्य यंत्र होता है जिसको भी मुंह से नहीं बजाया जाता। तो अगर तंत्री वाद्य यंत्र की बात करें जिनमें कोई भी मैकेनिकल चीज लगी हो तो उसको हम तंत्री वाद्य यंत्र कहेंगे। तो वायलिन, सारंगी और संतूर एक तंत्री वाद्य यंत्र है और बांसुरी एक सुशिर वाद्य यंत्र है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है। ऑप्शन है सितार, ऑप्शन बी है वीणा, ऑप्शन सी है तबला, ऑप्शन डी है सरोद। तो अगर सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र की बात करें तो सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है veena. Option number B is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, विशु पर्व भारत में अधिकतम कहाँ मनाया जाता है? ऑप्शन है केरल में, ऑप्शन बी है कर्नाटक में, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र, ऑप्शन डी गुजरात। तो अगर विशु महोत्सव की बात करें तो विशु महोत्सव मनाया जाता है केरल में। Option number B, sorry, Vishu महोत्सव मनाया जाता है कर्नाटका में। Option number B is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, तो ये है वीणा का डायग्राम। वीणा कुछ टाइप की दिखती है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बैसाखी राज्य का, बैसाखी किस, यहाँ से ऑप्शन होगा, बैसाखी किस राज्य का मुख्य त्योहार है? Option A Orissa, option B Haryana, option D Punjab और option C Punjab, option D Kerala. तो अगर बैसाखी की बात करते तो बैसाखी पंजाब का प्रमुख त्योहार है और 13 अप्रैल सोलह सौ निन्यानबे के दिन बैसाखी के ही दिन गुरु गोविंद साहब ने खालसा पंथ की स्थापना करी थी। और गुरु गोविंद साहब कौन से गुरु थे? सिख धर्म के दसवें गुरु थे। उसके बाद गुरु पदवी हटा के उस, उस पद पर खालसा पंथ को रखा गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, रंगोली बिहू किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? Option A New Delhi, option B Assam, option C Uttar Pradesh और ऑप्शन डी बिहार। अगर बिहू की बात आती है तो बिहू कहाँ से बिलोंग करेगा? असम से। तो option number B is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? Option A Haryana, option B Punjab, option C Assam और ऑप्शन डी तमिलनाडु। तो अगर पोंगल की बात करें तो पोंगल तमिलनाडु का प्रसिद्ध त्योहार है जो जनवरी चौदह पंद्रह तारीख को मनाया जाता है। और इसमें क्या किया जाता है? सूर्य भगवान की पूजा की जाती है और इसे पोंगल इसलिए कहते हैं क्योंकि इस दिन जो भगवान सूर्य भगवान को खाना अर्पित किया जाता है उसे पंगल कहते हैं, तो इसी नाम से इसको पोंगल कहते हैं। और पोंगल का मतलब होता है सही तरीके से पका हुआ खाना। और इसी के दिन अगर उत्तर भारत की बात करें तो इस दिन मकर संक्रांति मनाई जाती है और गुजरात और महाराष्ट्र में इसी के इसी दिन उत्तरायणी मनाई जाती है। और आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटका में इसको संक्रांति के त्योहार संक्रांति त्योहार के रूप में मनाते हैं इस दिन को। और पं, पंजाब में इस दिन लोहड़ी त्योहार के रूप में मनाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ओणम किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? ऑप्शन ए है असम का, ऑप्शन बी केरल का, option C Karnataka, option D Maharashtra. तो अगर ओणम की बात करें तो ओणम है केरल केरल का प्रमुख त्योहार। इस दिन क्या करा जाता है? यह सितंबर के महीने में मनाया जाता है और इस दिन राजा महाबली का स्वागत किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सरहुल पर्व सरहुल पर्व का संबंध किस राज्य से है? ऑप्शन ए है झारखंड से, ऑप्शन बी है जम्मू कश्मीर से, ऑप्शन सी राजस्थान और ऑप्शन डी सिक्किम। अगर सरहुल पर्व की बात करें, यह मनाया जाता है झारखंड में और उड़ीसा और बंगाल में। यह नए साल का प्रतीक होता है, बसंत ऋतु के समय मनाया जाता है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादित किया कि भाग्य ही सब कुछ निर्धारित करता है, मनुष्य असमर्थ है? तो ऑप्शन है बौद्धों ने, आजीविकाओं ने, मीमांसाओं ने और जैन धर्म जैनियों ने। तो यह किसने प्रतिपादित किया कि भाग्य ही सब कुछ निर्धारित करता है, मनुष्य असमर्थ है? यह शब्द किसने कहा था? आजीविका आजीविका संप्रदाय के लोगों ने यह कहा था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, आदि शंकराचार्य जो बाद में शंकराचार्य बने उनका जन्म हुआ था। ऑप्शन ए है आंध्र प्रदेश में, ऑप्शन बी है पश्चिम बंगाल में, ऑप्शन सी है कश्मीर में और ऑप्शन डी है केरला में। अगर शंकराचार्य की बात करें तो इनका जन्म हुआ था कलांदी केरला में और इनकी मृत्यु हुई थी बद्रीनाथ उत्तराखंड में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कर्म का सिद्धांत संबंधित है। ऑप्शन है न्याय से, वेदांत से, मीमांसा से या इनमें से कोई नहीं।
तो कर्म के सिद्धांत की बात करें तो मीमांसा से संबंधित है। Option number C is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, न्याय दर्शन का लेखन लेखक था। ऑप्शन ए है कलान, ऑप्शन बी है कपिल, ऑप्शन सी है नारायण और ऑप्शन डी है गौतम। तो अगर न्याय दर्शन के लेखक की बात करें तो न्याय दर्शन के लेखक थे Gautam Muni. Option number D is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, आजीविका संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है उपाली, राघुलो भद्र, मखली गोसाल और आनंद। तो आजीविका संप्रदाय के लोगों ने क्या कहा था? भाग्य ही सब कुछ है और मनुष्य कुछ नहीं कर सकता। और इसके संस्थापक कौन थे? Makkhali Gosal. Option number C is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पुष्टि मार्ग के के दर्शन के स्थापना किसने की? ऑप्शन है सूर, सूरदास ने, ऑप्शन बी चैतन्य ने, ऑप्शन सी वल्लभाचार्य ने, ऑप्शन डी नानक ने। अगर पुष्टि मार्ग की बात करें तो इसकी स्थापना करती वल्लभाचार्य ने। Option number C is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अष्टांगिक मार्ग किस धर्म से संबंधित है? तो ऑप्शन ए है शैव धर्म, ऑप्शन बी है हिंदू धर्म, ऑप्शन सी है जैन धर्म, ऑप्शन डी है बौद्ध धर्म। अगर अष्टांग मार्ग की बात करें यह किस धर्म से संबंधित है? यह है बौद्ध धर्म से संबंधित। बौद्ध धर्म में चार आर्य सत्य बताए, जिस जिसमें बताया कि दुख होता है और उसके दुख के निवारण के लिए उन्होंने अष्टांग मार्ग बनाए, मार्ग बताए जो क्या क्या थे? दृष्टि, संकल्प, वचन, कर्म, जीविका, प्रयास, स्मृति और समाधि। जो इस प्रकार है, क्या क्या है? समय दृष्टि, समय संकल्प, वचन हो गया, कर्म हो गया, जीविका, प्रयास, स्मृति और समाधि। ये भी आप याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, शून्यवाद शून्यवाद के प्रतिपादक कौन है? ऑप्शन ए है मैत्रेयनाथ, ऑप्शन बी है माधवाचार्य, ऑप्शन सी है रामुना रामानुज, ऑप्शन डी है नागार्जुन। अगर शून्यवाद की बात करें तो शून्यवाद के प्रतिपादक कौन थे? Nagarjuna. Option number D is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? ऑप्शन ए है जैमिनी, ऑप्शन बी है गौतम, ऑप्शन सी है कपिल, ऑप्शन डी है पतंजलि।
अगर योग दर्शन की बात करें तो योग दर्शन किससे रिलेटिव है? पतंजलि से। और आप या, याद रख सकते हैं कि पतंजलि किसकी वेल नोन ब्रांड है? बाबा रामदेव जी की। तो बाबा रामदेव जी किससे हैं? योग से। Option number D is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म के पर, में पर्याप्त है? ऑप्शन ए है अहिंसा, ऑप्शन बी है हिंसा, ऑप्शन सी है सत्य, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो जैन धर्म और बौद्ध धर्म में जो पर्याप्त है वो है अहिंसा। अहिंसा दोनों में है। बौद्ध धर्म में भी बताया गया है कि अहिंसा नहीं होनी चाहिए और जैन धर्म में भी यही बताया गया है। अगर बौद्ध धर्म के प्रभु जिनने बौद्ध धर्म का स्टार्ट करा था उनकी बात करी जाए तो गौतम बुद्ध, और जैन धर्म की बात करी जाए तो ऋषभ ऋषभ देव ने जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर रहे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत में से उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन किसने चलाया? ऑप्शन ए है कबीर, ऑप्शन बी है रामानंद, ऑप्शन सी है विवेकानंद, ऑप्शन डी है शंकराचार्य। तो अगर दक्षिण भारत से उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन की बात करें तो नाम आता है रामानंद जी का। Option number B is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में राजकीय धर्म इस्लाम को समाप्त कर दिया गया था? ऑप्शन ए है अकबर, ऑप्शन बी है शेरशाह, ऑप्शन सी है बाबर, ऑप्शन डी है शाहजहां। तो अगर राजकीय धर्म इस्लाम की समाप्ति की बात करें तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अकबर के शासनकाल में यह हुआ था और अकबर के ही शासनकाल में थे नवरत्न। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, त्रिपिटक का धार्मिक ग्रंथ है। ऑप्शन ए है शैव धर्म, ऑप्शन बी है वैष्णव धर्म, ऑप्शन सी है बौद्ध धर्म, ऑप्शन डी है जैन धर्म। तो त्रिपिटक की बात करें, यह है बौद्ध धर्म से। इसमें क्या है, बौद्ध द्वारा दिए गए उपदेशों को संग्रहित करा है जिनको त्रिपिटक कहा गया है। और ये कौन सी भाषा है? पाली भाषा में संग्रहित उपदेश है। अगर बौद्ध धर्म की गौतम बुद्ध की बात करें तो इनका जन्म नेपाल के लुम्बिनी नामक शहर में हुआ, हुआ था और मृत्यु कुशीनगर उत्तर प्रदेश में हुई थी। और जब बुद्ध की मृत्यु हुई, इस शब्द को क्या कहा गया? निर्वाण कहा, निर्वाण कहा गया। इनके पिता का नाम शुद्धोधन, माता का नाम यशोधरा और बचपन का नाम वर्धमान था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म को मानने वाले वालों की संख्या सर्वाधिक किस राज्य में है? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है कर्नाटक, ऑप्शन सी है केरला, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
तो अगर बौद्ध धर्म के मानने वालों की सर्वाधिक संख्या की बात करी जाए तो option number option A is correct answer, सर्वाधिक कहाँ है? महाराष्ट्र में है। अगला क्वेश्चन है, ईसा मसीह का जन्म स्थल है। ऑप्शन ए है मक्का, ऑप्शन बी है मैसिडोनिया, ऑप्शन डी है बेथलेहम, ऑप्शन डी है बगदाद। तो अगर ईसा मसीह के जन्म स्थल की बात करें तो इनका जन्म स्थल है फिलिस्तीन बेथल फिलिस्तीन बेथलहेम में, और इनका जन्मदिन प्रत्येक वर्ष 25 दिसंबर को क्रिसमस डे क्रिसमस डे के रूप में मनाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अनेकतावाद निम्नलिखित में से किसका कोर सिद्धांत एवं दर्शन है? ऑप्शन ए है वैष्णव धर्म का, ऑप्शन ए है बौद्ध धर्म मत का, ऑप्शन बी है वैष्णव मत का, ऑप्शन डी है जैन मत का, ऑप्शन सॉरी ऑप्शन सी जैन मत का, ऑप्शन डी सिख मत का। अगर अनेकतावाद की बात करें तो अनेकतावाद है जैन धर्म का कोट सिद्धांत। और अगर जैन धर्म के प्रवर्तक प्रथम प्रवर्तक की बात करें तो वो थे ऋषभदेव, और लास्ट थे महा लास्ट प्रवर्तक थे महादीप, और कुल जैन धर्म में 24 प्रवर्तक थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, प्रभास गिरी जिनका तीर्थ स्थल है वो है। ऑप्शन ए है शैव, ऑप्शन बी है वैष्णव, ऑप्शन सी है बौद्ध, ऑप्शन डी है जैन। अगर प्रभास गिरी की बात करें तो यह जैन धर्म के एक तीर्थकर हैं, और शैव धर्म के तीर्थकर उनको कहा जाता है जो भगवान सॉरी शैव धर्म के उपासक उन्हें कहा जाता है जो भगवान शिव को मानते हैं, वैष्णव धर्म के उपासक उनको कहा जाता है जो कहा जाता है जो भगवान विष्णु को मानते हैं, और बौद्ध धर्म के उपासक उन्हें कहा जाता है जो भगवान बुद्ध को मानते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैन जैनियों दो दोनों की प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। ऑप्शन ए है कुशीनगर, ऑप्शन बी है देव पाटिल पाटल, ऑप्शन सी है कौशाम्बी और ऑप्शन डी है सारनाथ। तो उत्तर प्रदेश में बौद्ध और जैन की दो प्रसिद्ध तीर्थ स्थल की बात करें वो है Kaushambi. Option number C is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध की माता किस वंश से संबंधित थी? ऑप्शन ए है कौशल वंश, ऑप्शन बी है शाक्य वंश, ऑप्शन सी है माया वंश और ऑप्शन डी है लिच्छवी वंश।
अगर गौतम बुद्ध की माता का नाम, माता की बात करें तो ये थी कौशल वंश से। अगर गौतम बुद्ध की माता का नाम की बात करें तो मा, माता का नाम था यशोदा और कौशल वंश से संबंधित थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? ऑप्शन ए है अणजोजा, ऑप्शन बी है त्रिशला, ऑप्शन सी है जमाली और ऑप्शन डी है यशोदा। तो अगर महावीर की बात करें, भगवान महावीर की, तो इनके प्रथम अनुयायी इनके ही दामाद थे जिनका नाम था जमाली। और महावीर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थ, चौबीसवें और लास्ट तीर्थकर थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सांख्य दर्शन के संस्थापक किसे माना जाता है? ऑप्शन ए है पतंजलि, ऑप्शन बी है जैमिनी, ऑप्शन सी है कपिल और ऑप्शन डी है गौतम। तो अगर पतंजलि की बात करें, इनको योग दर्शन के लिए माना जाता है और गौतम मुनि को न्याय दर्शन के लिए और कपिल मुनि को माना जाता है शाक्य दर्शन के लिए। तो आंसर हो जाएगा option number C is a correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सास बहू मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है पुष्कर में, ऑप्शन बी है माउंट आबू में, ऑप्शन सी है चित्तौड़गढ़ में, ऑप्शन डी है उदयपुर में। अगर सास बहू मंदिर की बात करें तो यह है उदयपुर राजस्थान में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, चौसठ योगिनी मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए खजुराहो में, ऑप्शन बी उज्जैन में, ऑप्शन सी भोपाल में, ऑप्शन डी इंदौर में। अगर चौसठ योगिनी मंदिर की बात करें तो चौसठ योगिनी मंदिर कहाँ है? खजुराहो मध्य प्रदेश में। Option number A is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध दांत का मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है रंगून में, ऑप्शन बी है कैडी में, ऑप्शन बी है कैडी में, ऑप्शन डी है कोलंबो में, ऑप्शन डी है बोधगया में। तो प्रसिद्ध दांत मंदिर की बात करें तो यह कैडी श्रीलंका में है। और दांत मंदिर क्यों कहा गया है? क्योंकि यहाँ भगवान बुद्ध के दांत लगे हैं और यहाँ मानना यह है कि यहाँ इनके भगवान बुद्ध के दांत निरंतर बढ़ रहे हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत में ब्रह्मा का केवल एक ही मंदिर वह कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है पुष्कर में, ऑप्शन बी है केदारनाथ में, ऑप्शन सी है द्वारिका में और ऑप्शन डी है उज्जैन में।
अगर भगवान विष्णु के एकमात्र, भारत में एकमात्र मंदिर की बात करें वो कहाँ है? पुष्कर राजस्थान में स्थित है। Option number A is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भोजशाला मंदिर की अष्टाध्री देवी है। ऑप्शन ए है भगवती दुर्गा, ऑप्शन बी है भगवती लक्ष्मी, ऑप्शन सी है भगवती सरस्वती और ऑप्शन डी है भगवती पार्वती। तो भोजशाला मंदिर की बात करें तो भोजशाला मंदिर की अष्टाध्री देवी है माँ Saraswati. Option number C is correct answer. और भोजशाला मंदिर मध्य प्रदेश में स्थित एक मंदिर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है फतेहपुर सीकरी में, ऑप्शन बी है आगरा में और ऑप्शन सी है दिल्ली में, सॉरी ऑप्शन सी दिल्ली में, ऑप्शन डी अजमेर में। तो अढ़ाई दिन का झोपड़े की बात करें यह है फतेहपुर सीकरी में और इसका निर्माण किसने कराया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने कराया था और इसका निर्माण ढाई दिन में पूरा हो गया था, इसलिए इसको अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहा गया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है माउंट आबू में, ऑप्शन बी है द्वारिका में, ऑप्शन सी है पुरी में और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। द्वारिका मंदिर की बात, दिल सॉरी दिलवाड़ा मंदिर की बात करते हो तो दिलवाड़ा मंदिर कहाँ है? माउंट आबू राजस्थान में स्थित मंदिर है। और द्वारिका मंदिर की बात करें तो यह गुजरात में स्थित एक मंदिर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पोंगल किस राज्य का चर्चित चर्चित पर्व है? ऑप्शन ए है Madhya Pradesh, option B Tamil Nadu, option C Punjab, option D Haryana. तो अगर पोंगल की बात करें यह तमिलनाडु का एक चर्चित पर्व है और इस दिन भगवान सूर्य की पूजा की जाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में किस मेले में दो गुटों के बीच पत्थर फेंकने की प्रथा है? ऑप्शन ए देवीधुरा मेला, ऑप्शन बी है जो जीवा मेला, ऑप्शन डी है गोचल मेला, ऑप्शन डी है गेंद मेला। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए देवीधुरा, जो उत्तराखंड में देवीधुरा मेला लगता है उसमें दो गुटों में पत्थर फेंकने की प्रथा है। इसमें क्या होता है, जैसे एक गुट इधर है आपका, कलर चेंज कर लेते हैं, एक गुट आपका इधर है और एक गुट इधर है, तो ये ये गुट इन गुट पे पत्थर फेंकेगा, एक गुट इस गुट पे, और ये इनके पास एक छतरी टाइप की होती है लकड़ी की बनी हुई, इससे इस अपने आप को सेफ बचाते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस त्योहार में सूर्य की पूजा की जाती है? ऑप्शन ए है छठ पूजा, ऑप्शन बी है होली, ऑप्शन सी है दीपावली और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
तो सूर्य की पूजा निम्नलिखित में से किसमें की जाती है? छठ पूजा में सूर्य की पूजा की जाती है। यह एक चार दिवसीय त्योहार है जो प्रत्येक वर्ष दीपावली के बाद मनाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव आयोजित किया जाता है। ऑप्शन ए है आगरा में, ऑप्शन बी है अलीगढ़ में, ऑप्शन सी है बाराबंकी में, ऑप्शन डी है इटावा में। तो हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलहकुल महोत्सव की बात करें तो सुलहकुल महोत्सव मनाया जाता है आगरा में। Option number A is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बाबा गरियाजपुरा गरियाज पूजा त्योहार मनाया जाता है। ऑप्शन ए त्रिपुरा में, ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन सी हिमालय हिमाचल प्रदेश में और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बाबा गरिया पूजा त्योहार की बात करें, यह मनाया जाता है त्रिपुरा में। Option number A is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, छोटी तीज का त्योहार हिंदू पंचांग के अनुसार किस माह में मनाया जाता है? ऑप्शन ए है भादौ पक्ष, ऑप्शन बी है कार्तिक, ऑप्शन सी है श्रावण और ऑप्शन डी है चैत्र। तो छोटी तीज के त्योहार की बात करें तो इसको मनाया जाता है श्रावण में। Option number C is a correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हिंदू पर्व थारू जनजाति द्वारा शोक पर्व के रूप में मनाया जाता है? ऑप्शन ए है होली, ऑप्शन बी है नागपंचमी, ऑप्शन सी है दशहरा, ऑप्शन डी है दिवाली। तो जो थारू जनजाति द्वारा हिंदू पर्व दीपावली को शोक पर्व के रूप में शोक पर्व के रूप में मनाया जाता है। तो answer option number D is correct answer. और थारू जनजाति कहाँ पाई जाती है? यह नेपाल और भारत की सीमा पर लगने वाले राज्यों में पाई जाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बगवाल मेला किस स्थान पर लगाया जाता है? ऑप्शन है देवीधुरा में, ऑप्शन बी है बागेश्वर में, ऑप्शन सी है चंपावत में, ऑप्शन डी है लोहघाट में। तो अगर बगवाल मेले की बात करें तो बगवाल मेला लगता है देवीधुरा में और बगवाल मेले में ही दो गुटों में पत्थर आपस में फेंके जाते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हरेला क्या है? ऑप्शन ए है स्थान, ऑप्शन बी त्योहार, ऑप्शन सी सब्जी, ऑप्शन डी फल। तो अगर हरेली की बात करें तो हरेला एक उत्तराखंड में मनाया जाने वाला एक त्योहार है। Option number B is a correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, चपचारकुट त्योहार मनाया जाता है। ऑप्शन ए है अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन बी मिजोरम में, ऑप्शन सी असम में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
तो अगर चपचार चपचार कुट त्योहार की बात करें, यह मनाया जाता है मिजोरम में और प्रत्येक वर्ष मार्च के महीने में यह उत्सव मनाया जाता है। Option number B is correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मुगलों ने नवरोज का त्योहार लिया है। ऑप्शन ए है यहूदियों से, ऑप्शन बी पारसियों से, ऑप्शन सी मंगोलों से, ऑप्शन डी तुर्कों से। तो मुगलों के नवरोज की बात करें, यह लिया गया है पारसियों से लिया गया एक त्योहार है। Option number B is a correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, संत कबीर के सम्मान में मगहर महोत्सव प्रारंभ किस वर्ष किया था? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ निन्यानबे में, उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ सतासी में और उन्नीस सौ छियासी में। तो संत कबीर की बात करें, इनका जन्म वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनकी जो मृत्यु हुई थी मगहर उत्तर प्रदेश में हुई थी। तो इसीलिए उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने उन्नीस सौ सतासी के बाद मगहर महोत्सव आरंभ किया था। अगर सर्वप्रथम मगहर महोत्सव की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतीस में मनाया गया था, जो मगहर के कुछ अमीर लोगों द्वारा आयोजित किया गया था। तो अगर महोत्सव कब से प्रारंभ किया तब आए तो उन्नीस सौ सतासी और पहली बार पूछा जाए तो उन्नीस सौ सैंतीस। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का पुष्कर मेला किस माह में लग, लगता है? ऑप्शन ए है फरवरी में, ऑप्शन बी है मार्च में, ऑप्शन सी है अक्टूबर में और ऑप्शन डी है नवंबर में। तो राजस्थान के पुष्कर मेले की बात करते हो, राजस्थान का पुष्कर मेला प्रत्येक वर्ष फरवरी के माह में लग, लगता है, जो कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगने वाला एक मेला है। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए बने रहें, क्योंकि अगर हम अभी कंटिन्यू रखेंगे तो बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाएगा आपके लिए भी और हमारे लिए भी। तो चैनल को सब्सक्राइब करते, वीडियो को लाइक करते, अगर कोई भी आपके पास क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Thank you so much.